नमस्कार दोस्तों, sanugodiyal tech channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं, जब आप अपना pf का पैसा विड्रॉल के लिए जाते हो और आप अपना उधर आईडी को सेलेक्ट करते हो pf withdrawal फॉर्म भरते समय, तो उसके अंदर जैसे ही आप आईडी का सेलेक्ट करते हो, सेलेक्ट करते हो तो उसमें आपको एक मैसेज आता है रेड कलर में, जिसमें लिखा होता है कि आपकी जो ये कंपनी है एक ट्रस्ट के दायरे में आती है, मतलब कि आपका जो ये पैसा है यह नहीं निकाल सकते हो। उसके अंदर लिखा आता है कि आप अपने एम्प्लॉयर से संपर्क करें। तो इसके अंदर मैं आपको सब कुछ बारीकी से बताऊंगा कि उस पैसे को आपको कैसे निकालना है। और आपको एक चीज़ और बता देता हूं, आप अपना pf withdrawal फॉर्म को भरते हो और उससे पहले आप अपना pf को पासबुक को डाउनलोड करते हो, तो उसमें भी यही प्रोसेस लिखा आता है कि आपकी यह कंपनी एक ट्रस्ट के दायरे में आती है और आप इस पैसे को नहीं निकाल सकते हो। क्योंकि आपको इसको निकालने के लिए मैं आपको इस वीडियो में बारीकी से सबको पॉइंट बताऊंगा, तो आपको कुछ नहीं करना, इस एक एक पॉइंट को ध्यान देना है और आप अपना जो ट्रस्ट के दायरे में जो कंपनी आती है उसका pf का पैसा आप निकाल सकते हो। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, आपको इस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना है, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे एक लाल रंग का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब का, उसको दबा देना है और साथ में ऑल नोटिफिकेशन का भी बेल आइकन दबा देना, ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊंगा आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
एंड फाइनल pf निकालते हो तो आपको एक मैसेज आता है और वह मैसेज एक अलर्ट होता है। वह क्यों आता है, यह मैसेज बहुत से लोगों को आता है, लेकिन यह आप इसके बाद अपना pf का पैसा ऑनलाइन नहीं निकाल पाते हो। तो मैं आपको इस मैसेज के बारे में बता देता हूँ। As your establishment is expanded in PF, please submit your withdrawal cash to concept and trust. मतलब कि आपका जो यह मैसेज है यह इसलिए आ रहा है कि आपका यह जो कंपनी है वह ट्रस्ट के दायरे में है। और जैसे ही आप पासबुक डाउनलोड करने के लिए पासबुक चेक करते हो कि हम हमारा पासबुक चेक कर ले कि हमारा कितना पैसा जुड़ा है, तो आपको यहाँ पर यह मैसेज आता है, passbook not available is this member ID as this problem to impact establishment I trust. मतलब कि यह आपका ट्रस्ट का जो पैसा है यह आपका ट्रस्ट में जुड़ रहा है, कंपनी आपको आपका जो पैसा है pf में ऑफिस में नहीं जमा करती है। तो आपको मैं बताने वाला हूं आप इस प्रकार का पैसे को कैसे निकाल पाओगे। आप जब गूगल में जाके EPFO टाइप कर देते हो तो आपको ऑप्शन दिखता है यूएएन, तो आपको यूएएन पर क्लिक कर देना है। यह आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो आपको इसको प्रॉपर खोलने के लिए आपको थ्री डॉट पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने का डेस्कटॉप साइट का मोड चुन लेना है। आपका यहाँ ये कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा कंप्यूटर के तरिया। तो आपको इसको थोड़ा जूम कर लेना है। मैं आपको जूम करके यहाँ से दिखा रहा हूँ। अब आपको यहाँ पर अपना यूएएन और पासवर्ड डाल के कैप्चा डालकर और यहाँ पर आपको साइन इन कर लेना है। तो मैं यहाँ से आपको करके दिखा देता हूँ।
साइन इन जब आप हो जाओगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा। मैं कोशिश करता हूँ आपको यहाँ से दिखाने की। आप अपना PF withdrawal फॉर्म भर रहे हो तो आपको ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करके आप ऑनलाइन सर्विसेज का ऑप्शन चुन के यहाँ पर आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से यहाँ को यहाँ पर आपको ऑप्शन चुनना होता है क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस ten C and ten D. इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो और अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल के आपको यहाँ पर लॉगिन होना होता है। अब आपको यहाँ से बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर डालना होता है। मैं कोशिश करता हूँ आपको यहाँ दिखाने की। यहाँ पर एक बॉक्स होता है एंटर बैंक अकाउंट, तो आपको इसके अंदर एंटर बैंक अकाउंट डाल देना है और आपको यहाँ पर जस्ट इसके नीचे दिखेगा वेरीफाई का ऑप्शन ब्लू कलर का, तो इस वेरीफाई ऑप्शन पर भी आपको क्लिक कर देना है। तो इसके बाद में आप यहाँ पर चले जाते हो, ऑप्शन ये है आपके सामने खुल जाता है। आपको फिर इधर आपको यहाँ पर ये दिखेगा प्रोसेस फॉर ऑनलाइन क्लेम, तो आपको यहाँ पर ब्लू करके इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। और उसके बाद जब आप यहाँ से अपना ऑप्शन मतलब चुनते हैं I want to apply for, तो आपको यहाँ से सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन, यहाँ पर मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की। यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको एक इस प्रकार का मैसेज आता है और आप अपना PF का पैसा नहीं निकाल पाते हो। तो आप यहाँ से जैसे अप्लाई करते हो फॉर्म नाइन्टी या फिर आप पूरा मतलब कि अपना एडवांस का निकालना चाहते हो इकतीस का, या पूरा पैसा निकालना चाहते हो उन्नीस फॉर्म टेन से अप्लाई करते हो, तभी आपको यहाँ पर एक मैसेज शो होता है। तो मैं कोशिश करता हूँ आपको वह मैसेज दिखाने की। और यहाँ पर आप देख सकते हो यह मैसेज आपको शो हो रहा होगा। तो इस मैसेज के अंदर लिखा गया है कि जो आपका जो यह मैसेज है यह इसलिए आ रहा है कि आपकी जो कंपनी है जो आपका पैसा जोड़ रही है वह EPFO में जमा नहीं कर रही है, वह एक छूट प्राप्त कंपनी है EPFO से, वह यह पैसा आपका जो PF का करता है वह खुद के पास ही जमा करती है। तो आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ इसमें क्या लिखा हुआ है। As your statement is impacted and in PF please submitted your withdrawal cash to concerned and trust, मतलब कि यह जो आपकी कंपनी है यह trust कंपनियां है, EPFO से छूट प्राप्त कंपनियां है, क्योंकि कुछ कंपनियां Trust के दायरे में आती है, यह पैसा आप या आपका जो करता है यह खुद के पास ही जमा करती है। तो आपको यह कैसे निकालना है, आपको इस कंपनी में जाना है, आपको एक फॉर्म भरना होता है इसके लिए और वह भर के आपको जमा करना होता है, कंपनी के एम्प्लॉयर को देना होता है या कंपनी का जो भी मतलब कि मैनेजर होता है उसको देना होता है। उसके बाद वह कंपनी आपका पैसा PF का निकाल के देती है। यह ज़्यादातर ऑफलाइन में होता है। अगर कोई ऑफलाइन मतलब कि ऑनलाइन में ऑप्शन आता है तो आप इसको चेक कर सकते हो, लेकिन यह ऑफलाइन से आप इसको कर सकते हो। उसके बाद आपकी कंपनी आपका PF का पैसा आपको निकाल के देती है, लेकिन जो आपका पेंशन का पैसा होता है वह ऑटोमेटिकली आपके EPFO में जमा होता है। तो आपको यहाँ तक यह समझ में आ गया होगा। अब मैं जैसे ही PF की जो पासबुक होती है उसको डाउनलोड करने की कोशिश करता हूं तो वहां पर क्या लिखा आता है। और या फिर आप अपना यूएन डालकर, आप पासवर्ड डालकर अपना पासबुक भी मतलब कि देखना चाहते हो उसका, तो आपको अपना पासबुक भी शो नहीं होता है, वहां पर भी एक मैसेज आता है। पहले मैं आपको बता देता हूं, आपको अपना यूएन यहाँ पर डाल देना है और पासवर्ड डाल देना है। ये कैप्चा जो होता है आपको यहाँ पर साइन इन कर लेना है और यहाँ पर लॉग इन पर क्लिक कर देना है। आपको समझ में आ रहा होगा, इस प्रकार से आपको यहाँ से लॉग इन हो जाना है।
अब आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ये खुल जाता है, तो आपको फिंगर रख के इसको थोड़ा स्क्रॉल कर लेना है, ऊपर की तरफ इसको ले जाना है। और जैसे ही आप अपना यहाँ से मतलब कि सेलेक्ट आईडी करते हो और आप अपना व्यू पासबुक जारी करने की सोचते हो, आपको यहाँ पर अपना आईडी सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से इस ऑप्शन पर क्लिक करके। और उसके बाद में आपको यहाँ पर दिखेंगे ऑप्शन व्यू पासबुक या व्यू क्लेम या व्यू पासबुक। तो आपको व्यू पासबुक से जैसे आप न्यू अर्ली का आप चेक करते हो, अपना पासबुक चेक करने की कोशिश करते हो, यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको एक मैसेज दिखेगा और आपका पासबुक दिखेगा नहीं, और आपको जो मैसेज आएगा वह कुछ इस प्रकार से आएगा और आपका पासबुक का फोटो भी डाउनलोड नहीं होगा। तो मैं आपको बताता हूँ, तो यहाँ पर यह इस प्रकार का होता है। और आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर मैसेज हमको प्राप्त हो चुका है, हमारा पासबुक डाउनलोड नहीं हो रहा है। हम व्यू ऑप्शन न्यू पर जाके क्लिक कर रहे हैं या व्यू ओल्ड पासबुक को चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक मैसेज आ रहा है, passbook not available to this member ID as this pertain and to experimented establishment I trust. मतलब कि जो आपका ये पैसा है यह ट्रस्ट के दायरे में जमा हो रहा है और आपका जो ये पैसा है वह आपको नहीं मिलेगा, यह आपको कंपनी से संपर्क करना पड़ेगा, तब जाके आपको एक फॉर्म भरना होता है, तभी जाके आप इसको विड्रॉ कर सकते हो। आप इसका पासबुक भी चेक नहीं कर सकते हो। लेकिन मैं आपको कोशिश करता हूँ यहाँ से दिखाने की, जो आपका समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, पासबुक जैसे आपके डाउनलोड हो जाती है तो आपका जो PF का पैसा होता है वह यह वाला आपका आपका जो PF का पैसा होता है वह जो आपका कर्मचारी अंशदान होता है और नियोक्ता अंशदान होता है, मतलब कि एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर, इसको वह जमा करता नहीं है। मतलब कि जो आपकी कंपनी है वह इसको जमा करती नहीं है। ओनली आपका EPFO में जो जमा होता है वह ओनली पेंशन का पैसा ही होता है। यहाँ पर आपको जो शो होता है पेंशन का पैसा, यही वह जमा करती है। लेकिन जो आपका यहाँ से कर्मचारी शेयर होता है और आपका जो ये कर्मचारी शेयर और एम्प्लॉयर शेयर होता है, इन दोनों का जो मैं आपको बता रहा हूँ इसको वह जमा नहीं करती, वह खुद के पास ही रखती है, क्योंकि वह छूट प्राप्त EPFO के से होती है, उसको छूट होती है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कौन-कौन सी कंपनियां छूट प्राप्त होती हैं, उन, उन कंपनियों को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जब आप गूगल पर जाकर EPFO टाइप करते हो और आपको ऑफिशियल साइट के लिए फर्स्ट वाला लिंक जो दिखता है एम्प्लॉयर प्रोविडेंट फंड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करके आपको जो ऑप्शन दिखेगा मैं आपको दिखाता हूँ, वहां से आप अपना चेक कर सकते हो। लिस्ट स्टेटमेंट जो आईडी होती है इन्हों की लिस्ट चेक कर सकते हो, और जो छूट प्राप्त कंपनी होती है उन्हों की आईडी को आप चेक कर सकते हो। उनको जो कंपनी है अपने जो चल रहा है जिनको छूट मिली है EPFO से, वह जो PF का पैसा आपका काटती है वह खुद के पास ही रखती है, क्योंकि EPFO से, से उन्होंने छूट ले रखा है। तो यहाँ पर जैसे ये साइट ओपन हो गया है, थोड़ा ओपन होने में तो आपको यहाँ से एक बैनर दिखाकर क्रॉस से इसको हटा देना है। उसके बाद में मैं आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश कर करता हूँ, आपको यहाँ पर यह कुछ इस प्रकार से चेक कर लेना है। यहाँ पर आपको दिखेगा स्टेटमेंट, मैं आपको कोशिश करता हूँ यहाँ से दिखाने की इसको। यहाँ पर जो ये ऑप्शन आ रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। मैं आपको तीर के निशान से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप समझ चुके होंगे। तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो और आपके सामने फर्स्ट ही ऑप्शन आ जाता है। मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको दिखाने की, यहाँ से इसमें लिखा हुआ है लिस्ट लिस्ट ऑफ स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट स्टेटमेंट, तो आपको यहाँ से ये नंबर होते हैं इसको, तो आपको यहाँ से इसकी लिस्ट चेक कर सकते हो, मतलब कि ईपीएफओ ने किन किन कंपनियों को छूट दे रखा है, मतलब कि छूट प्राप्त कंपनियां हैं जिन जो पीएफ का पैसा जो आपका जुड़ता है वह खुद के पास ही रखती है, ईपीएफओ में वह जमा नहीं करती है। लेकिन जो पेंशन का पैसा होता है, पेंशन अंशदान का पैसा होता है, वही जमा होता है। तो आपको मैं यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ, इस पर मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर लिस्ट भी डाउनलोड हो चुकी है। मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की, आप समझ चुका होगा कैसे आपको चेक करना है। तो यहाँ पर जो ये कंपनियाँ हैं, पहले मैं इस कंपनी का टोटल दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर जितनी कंपनियाँ हैं इन्हों के पास छूट प्राप्त है, मतलब कि यह छूट प्राप्त कंपनियाँ हैं और इन्हों के पास ये छियालीस कंपनियाँ हैं। तो मतलब कि मैं आपको सॉरी छियालीस पेज है, मतलब कि ये पंद्रह सौ के आसपास कंपनियाँ हैं जिनको मतलब कि ईपीएफओ ने छूट दे रखा है। यह ओनली आपका जो पीएफ का पैसा कटता है ये खुद के पास ही रखती है। आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है list of PF explement statement mention, आपकी जो आईडी है यह इससे चेक कर सकते हो। इन कंपनियों को एक आईडी दी गई है जिससे इनका जो आपका जो पैसा कटता है पीएफ का वह यह खुद अपने ही पास रखती है, आपका जमा नहीं करती है ईपीएफओ में। आपको करना क्या है, आपको इसके लिए अपना जो पीएफ का पैसा है उसके निकालने के लिए एक फॉर्म होता है जो है कंपनी से आप ले सकते हो। उस फॉर्म को भरने के बाद में ही आप अपना पीएफ का पैसा निकाल सकते हो। आप ऑनलाइन पैसा पीएफ का नहीं निकाल सकते, आपको अपनी कंपनी से ही संपर्क करना होगा। तो यहाँ पर 1500 के आसपास ये कंपनियां हैं, तो इन्हों को यह छूट दे रखा है, यह छूट प्राप्त कंपनियां हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके होंगे कि जब आपका पीएफ नहीं निकलता है, आप पीएफ का एडवांस का सेलेक्ट करते हो, पारा सेलेक्ट करते हो, तो वहां पर ही आपको ऑप्शन नजर नहीं आता है, ओनली रेड कलर का मैसेज आ जाता है जिसमें लिखा हुआ आता है कि स्टेटमेंट आईडी जो आपकी कंपनी है वह ट्रस्ट से है, मतलब कि ट्रस्ट में आपका पैसा जमा होता है। तो इससे आप सीख चुके होंगे कि किस प्रकार से आप उस कंपनी का पैसे को निकाल सकते हो जो ट्रस्ट की आईडी होती है। आपको अपने कंपनी के एम्प्लॉयर से संपर्क करना है, तब जाके आप उसका फॉर्म भर के कंपनी में जमा करना होता है। उसके बाद ही आप ऑफलाइन तरीके से भी निकाल सकते हो और ऑनलाइन का ऑप्शन आते हैं तो आप उसको निकाल सकते हो।
फाइनली गाइस आप सीख चुके होंगे कि किस प्रकार से आप भी अपना पीएफ विड्रॉल फॉर्म भर सकते हो, ट्रस्ट के दायरे में जो कंपनी आती है उसका पैसा निकाल सकते हो। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। धन्यवाद।